Hello everyone, welcome to Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड यानी DSSSB TGT का एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने वाले हैं कि आप लोग का कट ऑफ कितना जा सकता है। साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि आप लोग का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। आप लोग को बता दूं, थोड़ा सा आउट ऑफ स्टेशन वन हो होने की वजह से थोड़ा सा साउंड जो नॉइस आएगी यानी साउंड प्रॉब्लम होगी, आप लोग थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। और थोड़ी ज़्यादा बात नहीं करते हुए डायरेक्ट हम लोग कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है, आप लोग को भी देखने को परेशानी होती है। इसलिए जो भी आप लोग के मन में सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप लोग इंस्टाग्राम पे आ जाइए, फेसबुक पेज पे आ जाइए, वहाँ पे भी आप लोग सवाल जवाब पूछ सकते हैं, आप लोग को रिप्लाई जरूर किया जाएगा जो भी मन में सवाल हो। डायरेक्ट हम लोग ले चलते हैं आप लोग को जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर आप लोग का हर कैटेगरी में आप लोगों का कट ऑफ कितना जा सकता है, आइए जानते हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट न्यूज़ आती है, अपडेट आती है, सबसे पहले आप लोग को इस चैनल पर अपडेट कर दिया जाता है। चलिए सबसे पहले हम लोग आज के कट ऑफ के बारे में देखते हैं। हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि टीजीटी परीक्षा के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। इसके लिए टीजीटी परीक्षा के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा हर कैटेगरी में, यानी पोस्ट वाइज हर कैटेगरी में कट ऑफ कितना जाने वाला है। यहाँ पे पोस्ट होगा आप लोग यूआर कैटेगरी, ओबीसी, एससी, एसटी और पीएच कैटेगरी का हम लोग कट ऑफ देखने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग कट ऑफ देखते हैं टीजीटी सोशल साइंस फीमेल का। ध्यान दीजिएगा, टीजीटी सोशल साइंस फीमेल्स का जो है यूआर का हंड्रेड प्लस जाने वाला है। कितना? हंड्रेड प्लस आप लोग कट ऑफ रहने वाला है। साथ ही साथ पचासी नब्बे के बीच में, पचासी और पंचानवे के बीच में आप लोग का ओबीसी का कट ऑफ रहने वाला है। किसका? टीजीटी सोशल साइंस फीमेल का बात करें हम लोग, फीमेल का ध्यान दीजिएगा। और एससी का अट्ठासी से हंड्रेड के बीच में, एसटी का तिहत्तर से बयासी के बीच में और पीएच का पचहत्तर के नब्बे के बीच में रहने वाला है। वहीं टीजीटी सोशल साइंस मेल की बात करें, ध्यान दीजिएगा, ये फीमेल का ऊपर वाला फीमेल का है, नीचे वाले मेल की बात करें तो पचासी से हंड्रेड के बीच में आप लोग का मेल का रहेगा अनरिजर्व कैटेगरी का, ओबीसी का सत्तर से अस्सी, एससी का बयासी से पंचानवे, चौहत्तर से अस्सी एसटी का और पीएच कैटेगरी का अस्सी से नब्बे के बीच में रहने वाला है। वहीं बात कर ले टीजीटी मैथ मेल के लिए, टीजीटी मैथ मेल के लिए आप लोग अस्सी से नब्बे, यूआर कैटेगरी, ओबीसी आप लोग का रहेगा अस्सी से पंचानवे, एससी का रहेगा साठ से सत्तर और एसटी का चौहत्तर से पचासी और पीएच कैटेगरी का पचा पचहत्तर से पचासी के बीच में। टीजीटी नेचुरल साइंस फीमेल का आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये सौ से एक सौ बीस के बीच में आप लोग अनरिजर्व कैटेगरी का। सबसे पहले जो अनरिजर्व कैटेगरी, फिर आप लोग का ओबीसी पंचानवे से एक सौ सतहत्तर, सॉरी एक सौ सत्रह और पचासी से पंचानवे एससी का, सत्तर से अस्सी आप लोग का रहेगा क्या नाम है एसटी का, पचहत्तर से पचासी आप लोग का पीएच कैटेगरी का रहने वाला है। अब देखते हैं हम लोग टीजीटी नेचुरल साइंस मेल का क्या, टीजीटी नेचुरल साइंस मेल का आप लोग ध्यान दीजिएगा, अस्सी से बानवे का आप अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी तिहत्तर से सतासी, पचासी से पंचानवे एससी और उनहत्तर से पचहत्तर एसटी, पीएच का सत्तर से अस्सी के बीच में रहने वाला है। और टीजीटी पंजाबी फीमेल का अस्सी से पंचानवे। आप लोग जिस भी कैटेगरी से हैं आप लोग नोट डाउन भी करते जाइएगा, यानी जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं। इकहत्तर से बयासी आप लोग का ओबीसी, पैंसठ से अठहत्तर आप लोग का क्या क्या नाम है एस टी का रहने वाला है। एस टी के इसमें जहाँ तक है पोस्ट नहीं थी, पैंसठ से पचासी आप लोग के जो है पीएच कैटेगरी का रहने वाला है। टीजीटी हिंदी की बात करें, टीजीटी हिंदी फीमेल की बात करें तो एक सौ तीस से एक सौ पैंतालीस अनरिजर्व कैटेगरी, एक सौ बयालीस से एक सौ तिरालीस आप लोग का ओबीसी का, 115 से 125 एससी का, 105 से 120 आप लोग का एसटी का, 100 से 120 जो रहेगा पीएच कैटेगरी का रहने वाला है टीजीटी हिंदी का। टीजीटी इंग्लिश का देख लेते हैं, फीमेल कैटेगरी का जो है अंठानवे से 115, पचहत्तर से पंचानवे नब्बे आप लोग का ओबीसी, पचहत्तर से पचासी एस टी या सॉरी एस सी और साठ से सत्तर आप लोग का, साठ और सत्तर के बीच में ध्यान दीजिएगा, जो बीच में बोल रहे हैं नब्बे पचहत्तर से पंचानवे या पचहत्तर से पचासी, वो उसके बीच में आप लोग कट ऑफ रहने वाला है। पैंसठ से पचहत्तर के बीच में आप लोग का पीएच कैटेगरी का कट ऑफ रहने वाला है। वहीं आप लोग बात करें पीजीटी के लिए, वो टीजीटी का था। अब पीजीटी की परीक्षा के लिए हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख लेते हैं। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए ध्यान दीजिएगा, फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए 120 से 130 अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी 105 से 115 और एससी का 90 से 100 के बीच में रहने वाला है। फिजिकल एजुकेशन टीचर मेल के लिए, ये ऊपर वाला फीमेल का था, ये 150 से 165, 126 से 138 ओबीसी और 122 से 135 आप लोग का एससी का रहने वाला है। वहीं आप लोग पीजीटी जो है फाइन आर्ट के लिए हम लोग देख लेते हैं, फीमेल के लिए 145 से एक सौ अंठावन, एक सौ पंद्रह से 125 आप लोग का एक बीच में आप लोग का रहेगा। फिर ओबीसी का 119 से 130 आप लोग का एससी का रहने वाला है। पीजीटी उर्दू मेल के लिए 180 190 के बीच में आप लोग का अनरिजर्व कैटेगरी, 127 से 135 आप लोग का ओबीसी कैंडिडेट का रहने वाला है। और पीजीटी म्यूजिक मेल, ध्यान दीजिएगा, म्यूजिक में संगीत क्षेत्र में आप लोग का 120 से 130 के बीच में आप लोग का अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ रहने वाला है। और साथ साथ आप लोग जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आप लोग किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं, ठीक है, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। और पीजीटी केमिस्ट्री मेल के लिए आप लोग 150 से एक सौ साठ सड़सठ के बीच में और एक सौ उनतालीस से 155 आप लोग का ओबीसी का और एससी का 124 से 138 के बीच में रहने वाला है। और एक बात और बता दूं, आप लोग को लास्ट वीडियो लास्ट में जरूर बताएंगे आप लोग का जो है रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। पीजीटी हिंदी मेल के लिए ध्यान दीजिएगा, एक सौ दो सौ दस से दो सौ तेईस, एक सौ इक्यासी से एक सौ पंचानवे आप लोग का ओबीसी, एक सौ तिरानवे से दो सौ दस एस सी का। पीजीटी कॉमर्स से देख लीजिए एक सौ सत्तर से एक सौ बयासी, एक सौ अंठावन से एक सौ सत्तर आप लोग का ओबीसी, एक सौ तिरालीस से एक सौ पचपन आप लोग का एससी का। पीजीटी बायोलॉजी फीमेल के लिए एक सौ पंचानवे पचपन से एक सौ चौंसठ के बीच में अनरिजर्व कैटेगरी यूआर कैटेगरी का एक सौ चौंतीस से एक सौ पैंतालीस ओबीसी और थर्ड में आप लोग का एससी का एक सौ बाईस से एक सौ पैंतीस के बीच में रहने वाला है। पीजीटी फिजिक्स मेल के लिए एक सौ संतानवे से दो सौ दस, एक सौ पचासी से एक सौ अंठानवे ओबीसी का। पीजीटी जियोग्राफी आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये आप लोग का एक सौ तिरपन से एक सौ तिरसठ, एक सौ पच्चीस से एक सौ पैंतीस ओबीसी, एक सौ बाईस से एक सौ छत्तीस आप लोग का एससी कैटेगरी है। पीजीटी इंग्लिश का फीमेल का देख लीजिए एक सौ पैंतीस से एक सौ बीस से एक सौ पैंतीस, एक सौ छः से एक सौ बीस आप लोग का ओबीसी का, एक सौ इक्यानवे से एक सौ पाँच आप लोग का एससी का रहने वाला है। पीजीटी इंग्लिश मेल के लिए एक सौ पचास से एक सौ तिरसठ, एक सौ उन्नीस से एक सौ उनतीस ओबीसी का, एक सौ चौबीस से एक सौ अड़तीस एससी का।
पीजीटी पॉलिटिकल साइंस मेल का लिख लिए 160 से 175, अनरिजर्व कैटेगरी 130 से 140 के बीच में आप लोग का ओबीसी का 138 से 148 के बीच में आप लोग का रहने वाला है। एससी कैटेगरी का पीजीटी पॉलिटिकल साइंस फीमेल का 146 से 150, अनरिजर्व कैटेगरी 129 से 138 के बीच में आप लोग का ओबीसी कैटेगरी का और 124 से 140 के बीच में आप लोग का क्या इसके रहने वाला है एससी कैटेगरी का। वही आर PRT नर्सिंग शिक्षक परीक्षा का एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखें किसका, PRT नर्सिंग शिक्षक परीक्षा एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो कैटेगरी ध्यान दीजिएगा, एक कैटेगरी यहाँ पे दिया गया है और expected cut off out of hundred दो सौ में आप लोग को देखने वाले हैं। अनरिजर्व कैटेगरी किसका ध्यान दीजिएगा, ये PRT नर्सिंग शिक्षक परीक्षा का एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख रहे हैं। ये अनरिजर्व कैटेगरी का आप लोग रहेगा 115 से 125 के बीच में अनरिजर्व कैटेगरी का। ओबीसी का जो रहेगा आप लोग ध्यान दीजिएगा पंचानवे से सौ के बीच में रहने वाला है। एससी का आप लोग को तिरानवे से 112 के बीच में, एसटी का 100 से 75 के बीच में, पीएच ओएच का पचा पचासी पंचानवे, पीएच वीएच का जो रहेगा आप लोग को 60 से 75 के बीच में रहने वाला है। यही आप लोग कट ऑफ इसी के बीच में रहने वाला, इससे ज़्यादा कम और ज़्यादा नहीं जाने वाला है। और रिजल्ट की बात करें, ध्यान दीजिएगा, अब सबसे बड़ी रिजल्ट है, रिजल्ट आप लोग को 15 जुलाई से, ध्यान दीजिएगा 15 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में कभी भी जारी किया जा सकता है। थोड़ा बहुत कभी कभी लेट भी हो जाता है, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, थोड़ा बहुत लेट होगा तो आप लोग को अगस्त के फर्स्ट वीक में भी जारी हो सकता है, लेकिन इसके बीच में हर हालत जा, जारी होने की संभावना सबसे ज़्यादा है 15 से 30 जुलाई के बीच में। 15 से 30 जुलाई के बीच में आप लोग का रिजल्ट हर हालत में जारी होने की संभावना सबसे ज़्यादा लग रही है। ठीक है, आप लोग को किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं और आप लोग क्या पूछना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है, आप लोग को रिप्लाई जरूर कर दिया जाएगा।